जय श्री श्याम दोस्तों, मैं हूँ राखी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं अपने channel L A C T rakhi rasoi में। गाइस, आज मैं आप सभी के साथ में शेयर करने जा रही हूँ आलू भुजिया। बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं खाने में और आप सभी फुल रेसिपी देखना चाहते हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। तो चलिए शेयर करते हैं। तो आप सभी देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिया है चार आलू और आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है। छीलने के बाद अब चलिए इसका भुजिया काट लेते हैं। तो इस तरीके से हम इस तरीके से पतले पतले लेयर में इस तरीके से जो है आलू को काटना स्टार्ट करेंगे और पतले पतले लेयर में आलू भुजिया काट कर तैयार करेंगे। ना ज़्यादा पतला करूँगी और ना ही ज़्यादा मोटा रखूँगी और इसे बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है काट कर मैं तैयार करूँगी। इस तरीके से आलू को काट लेना है, उसके बाद इसको इस तरीके से काटना है। और इस आलू भुजिया को बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। बच्चे स्कूल जाने वाले बच्चे हो, आप उसे बनाकर दीजिएगा, उस दिन लंच बॉक्स आपके खाली मिलेंगे। इतना प्यार से बच्चे खाकर आएँगे गाइस। एक बार ज़रूर आप ट्राई करिएगा। इस भुजिया में मैं प्याज का इस्तेमाल करूँगी। अगर आप सभी प्याज अगर नहीं खाते हो तो प्याज को स्किप कर दे और सेम तरीक़ा से आप बनाकर खा सकते हैं। चलिए मैं आपको आगे दिखाती हूँ कैसे बनाना है। तो देख सकते हैं आलू को मैंने अच्छे से काट लिया है और काटने के बाद इसे पानी डालकर धो लेना है। तो इसमें मैंने पानी डाल दिया है और पहले भी मैं आलू धोकर रखी थी, उसके बाद भी अब मैं धो रही हूँ इसे। दो तीन पानी से इसे धो लेते हैं। उसके बाद चलिए बनाना स्टार्ट करते गाइस। देख सकते कढ़ाई गरम है, उसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। और इस भुजिया को आप सरसों के तेल में ही बनाकर खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगेंगे गाइस। अगर नहीं पसंद करते हो तो आप ले सकते जो भी आप ऑयल खाते हैं वो आप ले सकते हैं। तेल गरम होने के बाद इसमें डालूँगी एक चम्मच जीरा और एक चम्मच जीरा डालने के बाद इसे थोड़ा सा तड़कने देंगे। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें प्याज और हरी मिर्च। तो प्याज को थोड़ी मोटी ही काटी हूँ क्योंकि इस तरीके से प्याज मुँह में जब आती है तो बहुत अच्छी लगती है खाने में। उसके साथ मैंने हरी मिर्च भी डाल दिया है। हरी मिर्च को मैं बीच से कट करके डाली हूँ, इसमें चीरे मैं लगा कर रखी हूँ हरी मिर्च में, तो इसीलिए साबुत ऐड ना करें, बीच में कट लगा ले। और आप सभी देख सकते हैं प्याज को मैंने ज़्यादा जो है नहीं भूना है, बस थोड़ा ही मैं मिक्स करी हूँ। मिक्स करने के बाद इसे साथ में ही आलू डाल देना है। प्याज और आलू को एक साथ ही भूनना है। तो देख सकते हैं आलू डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम जो है अभी हाई है, हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
और इसे मिक्स करने के बाद ढककर इसे जो है तीन से चार मिनट के लिए भून लेना है। उसके बाद दिखाते हैं गैस फ्लेम को मीडियम कर दें और मीडियम करने के बाद इसे ढककर इसे भून ले बीच बीच में ज़रूर चलाते रहें। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मुझे मोटिवेट कीजिए। मैं आप सभी के लिए ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आऊँगी। और आप सभी एक लाइक ज़रूर किया करिए ताकि मुझे पता चले कि मेरी रेसिपी आप सभी को पसंद आ रही है। तो मुझे और ज़्यादा खुशी होती है और बनाने का इच्छा होता है, तभी मैं आप सभी के लिए इतनी अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आती हूँ। प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए आप सभी। और देख सकते हैं, अच्छे से मैंने तीन चार मिनट जो है इसे मीडियम फ्लेम पे भून लिए है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी पाउडर। आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। और गैस फ्लेम थोड़ा सा कम कर दे। अगर आप कम करेंगे तो ये जलना स्टार्ट हो जाएगा तो इसीलिए गैस फ्लेम लो कर दे और लो फ्लेम पे अच्छे से आलू को ढककर पकने दे। जब थोड़ी कसर बाकी रह जाएगी तो उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। और ये देख सकते हैं गाइस, इसे फिर से मैंने पाँच मिनट के लिए ढककर इसे भून लिया है। काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट भी आलू हो गया है। अब इसमें डाल लेते हैं कुछ मसाले। तो मसाले बहुत ही बेसिक मसाले डालूँगी जो सभी के घर में इस्तेमाल होते हैं। बहुत थोड़ा सा इसमें ऐड करना है मसाले, तो आप बिना मसाले के भी बना सकते हैं। इसे नमक हल्दी पे भी बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और जो थोड़ा सा चटपटा खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया है धनिया पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। और बस इसके बाद ये भुजिया बहुत ही शानदार बनकर तैयार हो जाते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे एक मिनट करीब चलाना है। एक मिनट चलाने के बाद इस तरीके से एक मिनट के लिए फ्लेम आप मीडियम कर दें और मीडियम फ्लेम पे सिर्फ एक मिनट के लिए इसे भून लें। थोड़ा सा इसे जो है मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद जो है अभी मीडियम ना करें, अभी थोड़ा कम ही रहने दें। और एक मिनट के लिए मैंने ढककर इसे अच्छे से भून लिया है। अब थोड़ा सा तेज़ कर दें और तेज़ करने के बाद इसे एक मिनट के लिए सिर्फ जो है इसे भूनना है तेज़ फ्लेम पे। जब नीचे से जब अच्छे से थोड़ी करारी लगने लग जाए तो गैस फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिएगा। ये बहुत ही शानदार टेस्टी भुजिया बनकर तैयार है। रोटी, पूरी, पराठा जो भी इसके साथ में खाना पसंद करेंगे आप खाकर देखिएगा गाइस, आप सभी को मज़ा आ जाएगा इसे खाने के बाद। बच्चे प्यार से, बहुत ही प्यार से खाएँगे और मांग मांग कर खाएँगे। आप भी बहुत खुश होंगे जब बच्चों को देखेंगे खाते हुए।
तो आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएँ। और इसी बात पे आप सभी प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ और आप सभी के लिए बहुत ही tasty tasty recipe लेके आऊँ। और आप सभी मेरे चैनल से नए जुड़े हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप सभी के पास में जल्द से जल्द पहुंच सके। चलिए आप सभी के लिए ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी लाती रहूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।